भीड़भाड़ वाले खरीदारों और छुट्टियों की खुशियों भरी सजावट के बीच एक छोटे से शहर में किसी भी अन्य मॉल की तरह एक साधारण मॉल मौजूद था। यह उस तरह की जगह थी जहां परिवार खरीदारी और हंसी मजाक के लिए एक दिन के लिए इकट्ठा होते थे और कभी भी इसकी दीवारों के भीतर छिपे भयावह रहस्यों पर संदेह नहीं करते थे। मैं अनगिनत बार मॉल गया था, लेकिन इस बार कुछ अलग था। मैं परिचित गलियारों में घूमता रहा जब तक मैंने एक बेहद ही अनजान गलियारे को नहीं देखा। यह ऐसा था मानो उस रास्ते को कोई और नहीं देख सकता। उत्सुकता ने मेरी इंद्रियों को झकझोर दिया और मैं इस अज्ञात रास्ते पर चल पड़ा। गलियारे में हल्की रोशनी थी, टिमटिमाती फ्लोरोसेंट रोशनी से गंदी टाइलों पर भयानक छाया पड़ रही थी। यह स्पष्ट था कि मॉल के इस हिस्से में वर्षों से कोई नहीं आया था। गलियारे के अंत में मुझे एक दरवाजा मिला। यह घिसा पिटा था, मानो इसने दशकों की उपेक्षा झेल ली हो। वहां कोई हैंडल नहीं था, बस जंग लगा हुआ की होल था। मेरा दिल आशंका से धड़कने लगा, मानो किसी अदृश्य हाथ से निर्देशित होकर मैंने अपनी जेब में हाथ डाला और एक छोटी चाबी निकाली जो मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। यह ऐसा था मानो यह हवा से उत्पन्न हुआ हो। यह की होल में पूरी तरह से फिट हो गया और एक अनिच्छा से मोड़ने पर दरवाजा चरमरा कर खुल गया। जो कमरा उसके पार था वह ऐसा था जो मैंने पहले कभी नहीं देखा था। यह एक विशाल गुफानुमा स्थान था। इसकी दीवारें धूल भरी पुराने पुतलों की कतार पर कतार से सजी हुई थीं। वे जगह जगह जमे हुए खड़े थे, उनके चेहरे पीड़ा और निराशा के विचित्र भावों में बदल गए थे। जब मैंने वह भयावह दृश्य देखा तो मेरी सांसें अटक गईं। पुतलों ने फटे हुए कपड़े पहने थे, जिनमें से कुछ पर सूखे खून जैसे दाग लगे हुए थे। उन पुतले के हाथ पैर अजीब ढंग से मोद्दे हुए थे, जैसे कि उन्हें बहुत ज्यादा टॉर्चर किया गया हो। लेकिन कमरे का सबसे परेशान करने वाला पहलू एक आवाज थी। हवा में एक धीमा, शोकपूर्ण विलाप भर गया। पीड़ा भरी आवाजों का एक समूह जो स्वयं पुतलों से निकलता हुआ प्रतीत हो रहा था। यह पीड़ा की सिम्फनी थी और मैं इसका अनिच्छुक दर्शक था। जैसे जैसे मैं कमरे में गहराई तक गया, पुतलों में जान आ गई। उनके सिर धीरे धीरे मुड़े, उनकी बेजान आंखें मेरी आंखों पर टिक गईं। यह ऐसा था मानो वे मुझसे विनती कर रहे हों, चुपचाप अपनी पीड़ा से मुक्ति की भीख मांग रहे हों। मैं भयभीत होकर लड़खड़ाकर वापस लौटा। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। मैंने दरवाजे से पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन वह गायब हो चुका था और उसके पीछे केवल एक खाली दीवार रह गई थी। जैसे ही मुझे एहसास हुआ कि मैं इस बुरे सपने वाले कक्ष में फंस गया हूं, तो मेरे दिल में दहशत फैल गई। बचने के लिए बेताब मैंने पुतलों को धकेलने की कोशिश की, लेकिन वे मेरे चारों ओर आकर खड्डे हो गए।
उनके अंग भयानक तरीके से हिल रहे थे। उनके बेजान हाथ आगे बढ़े और मुझे पकड़ लिया। उनकी पकड़ आश्चर्यजनक रूप से मजबूत थी। रोना धोना तेज हो गया। पीड़ा का एक असहनीय शोर मेरे कान में जोरों से रहा था। मैं मदद के लिए चिल्लाया, लेकिन मेरी चीखें पीड़ा से भरे कोरस में दब गईं। जब मैंने सोचा कि मैं कमरे के पागलपन में डूब जाऊंगा, ऊपर से एक चकाचौंध करने वाली रोशनी चमक उठी। पुतले दर्द से चिल्लाए और पीछे हट गए। उनके टेढ़े मेढ़े रूप पीड़ा से विकृत हो गए। मैंने अपनी आंखों को चकाचौंध कर देने वाली रोशनी से बचाया और जब मैं अंततः फिर से देखने में सक्षम हुआ तो मैंने खुद को संकीर्ण मॉल गलियारे में खड़ा पाया। वह दरवाजा कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। कांपते और विचलित होकर मैं उस शापित स्थान से दूर चला गया। मेरे चारों ओर हलचल भरा मॉल था। ऐसा लग रहा था मानो वह कमरों और उसमें जो कुछ भी था वो कभी हुआ ही नहीं था। लेकिन मैं जानता था अकथनीय भयावहता का एक कमरा इंतजार कर रहा है जो किसी को भी फंसाने के लिए तैयार था, जो इसके विकृत दायरे में प्रवेश करने का साहस करता था।